दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में nexito 10 mg tablet के बारे में। जानेंगे भाई ये कहाँ पर काम आती है, कितने दिन तक ली जाती है, किस तरह से काम करती है, कौन कौन सी बीमारी में काम आती है, इसकी डोज क्या होती है, कितने दिन बाद ये बंद होती है, सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए nexito एक ब्रांड आता है दोस्तों सन फार्मा कंपनी का। इसके अंदर 10 एम जी में आता है एसिटालोप्राम, ये 5 एम जी में आता है, 10 एम जी में आता है और 20 एम जी में आता है और अदर कॉम्बिनेशन में भी आता है। तो हमेशा डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ये ली जाती है, कभी भी सेल्फ यूज मत कीजिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आइए जानते हैं डिटेल से भाई कहाँ काम आती है। तो देखिए एसिटालोप्राम जो होता है ये एक एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन होती है। डिप्रेशन की प्रॉब्लम में, एंजाइटी की प्रॉब्लम में ये दी जाती है, जी को बारी बारी से समझते हैं। तो पहली प्रॉब्लम आती है दोस्तों डिप्रेशन की प्रॉब्लम। डिप्रेशन की प्रॉब्लम यानी मन उदास रहना, मूड में फोकस की कमी आना, नींद आने में दिक्कत होना, टेंशन होना, तो डिप्रेशन की प्रॉब्लम के लक्षण होते हैं, उसमें दी जाती है। एंजाइटी डिसऑर्डर, घबराहट होना, हाथ पाँव का कपकपाना, डर लगना, तो उस केसेस में डॉक्टर दे सकते हैं। तीसरा दोस्तों पैनिक डिसऑर्डर, घबराहट होना, डर लगना, तो वहां पर भी डॉक्टर दे सकते हैं पैनिक डिसऑर्डर की प्रॉब्लम में। चौथा आता है ओबेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ओसीडी जिसको हम कहते हैं। उसमें होता क्या है कि व्यक्ति कंफ्यूज रहता है, एक काम को बार बार करता है, एक काम की लत सी लग जाती है और भी कई सारे लक्षण होते हैं, तो उस प्रॉब्लम में दी जाती है। तो पैनिक डिसऑर्डर में, ओसीडी की प्रॉब्लम में, एंजाइटी डिसऑर्डर में, डिप्रेशन की प्रॉब्लम में दी जाती है। नींद कम आ रही है, टेंशन है, व्यक्ति बार बार सोच रहा है, घबराहट है, उदास है, दी जाती है। तो कई सारी प्रॉब्लम को ही कवर कर लेती है। बात करते हैं भाई काम किस तरह से करती है, मोड ऑफ एक्शन क्या है। तो देखिए एक केमिकल मैसेंजर होता है serotonin. Serotonin chemical messenger brain के अंदर रिलीज होता है। ये क्या करता है दोस्तों, ये मूड को एनर्जेटिक, फोकस और एनर्जेटिक फील करवाता है, व्यक्ति को खुशनुमा एहसास करवाता है सेरोटोनिन। तो उसके लेवल को बढ़ाकर काम करती है, जिससे व्यक्ति को डिप्रेशन से बाहर आने में आसान होती है, एंजाइटी से बाहर आने में आसानी होती है, व्यक्ति खुश रहने लगता है। तो खुशी का एहसास करवाता है सेरोटोनिन, जो कि केमिकल मैसेंजर होता है ब्रेन के अंदर, उसको बढ़ाकर काम करती है। बात करते हैं भाई डोज के बारे में। तो इसकी जो डोज और ड्यूरेशन, कितने दिन तक लेनी, कितना लेना है, ये डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए और आपके डॉक्टर को देखते हुए। आपके कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं। वैसे तो ज़्यादातर दिन में एक ही ली जाती है, रात को सोते समय खाने से बाद और खाने से पहले भी ले सकते हैं। एक मंथ तक कम से कम ये ली जाती है, उसके बाद अगर व्यक्ति ठीक है तो बंद हो जाती है, आदत तो इसकी कोई पड़ती नहीं है। बस अपने डॉक्टर के हिसाब से जितना कहा है, जितने दिन कहा है उतने दिन ही लेना है। बात और सावधान के बारे में, तो नींद आ सकती है इसको लेने के बाद, तो गाड़ी चलाते समय नहीं लेना है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में भी डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए, बच्चे के लिए भी अच्छा रहता है। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था nexito 10 mg tablet के बारे में। कौन सी मेडिसिन में वीडियो देखना है कौन जरूर बताइएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।